हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं शेमुषी प्रथम भाग, जो कि कक्षा नौवीं के लिए संस्कृत की पाठ्य पुस्तक है। और आज हम इसमें पढ़ेंगे, आज हम इसमें पढ़ेंगे एकादश पाठ मतलब ग्यारह पाठ पर्यावरणम के प्रश्नोत्तर। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं इसके प्रश्नोत्तर। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए, सरल सरल भाषा में प्रश्नोत्तर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए और एग्ज़ाम के समय इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी तुरंत मिल जाए। तो बच्चों शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखिए। तो पहला है इसका क, मानवः कुत्र सुरक्षितः तिष्ठति, मानव कहाँ पर सुरक्षित रहता है? तो मानव कहाँ पर सुरक्षित रहता है? इसका उत्तर होगा पर्यावरण कुक्षो, पर्यावरण कुक्षो, पर्यावरण पर्यावरण कुक्षो मतलब पर्यावरण की गोद में, ठीक है। ख है सुरक्षितम पर्यावरणम कुत्र उपलभ्यते स्म, सुरक्षित पर्यावरण कहाँ पर उपलब्ध है? तो इसका उत्तर आएगा बच्चों वने, मतलब वन में सुरक्षित पर्यावरण है क्योंकि वहां पर बहुत सारे पेड़ पौधे रहते हैं। अब अगला प्रश्न है ग, आर्षवचनम किमस्ति, आर्षवचन क्या है? तो आर्षवचन है धर्मो रक्षति रक्षितः, धर्मो धर्मो रक्षति, धर्मो रक्षति रक्षितः, रक्षितः, ठीक है, धर्मो रक्षति रक्षितः, यह आर्षवचन है। पर्यावरणमस्ति, अगला क्वेश्चन है पर्यावरणमपि, पर्यावरणमपि कस्य अंगमिति ऋषयः प्रतिपादिवन्तः, पर्यावरणमपि कस्य अंगमिति ऋषयः प्रतिपादितवन्तः। तो पर्यावरण किसका अंग है ऋषियों ने कहा है? पर्यावरणमपि कस्य अंगमिति, पर्यावरण किसका अंग है ऋषियों प्रतिपादिवंत, ऋषियों ने प्रतिपादित किया है कि पर्यावरण किसका अंग है? तो इसका उत्तर होगा धर्मस्य, ठीक है, धर्मस्य। तो पर्यावरण किसका अंग है? धर्मस्य, धर्मस्य, ठीक है, धर्मस्य। अगला है लोक रक्षा कया संभवती, लोक रक्षा किस प्रकार संभव है या कैसे संभव संभव है? तो इसका उत्तर आएगा प्रकृति रक्षया, प्रकृति रक्षया मतलब प्रकृति की रक्षा करने से लोक रक्षा संभव है। प्रकृति रक्षया, प्रकृति की रक्षा करने से लोक रक्षा संभव है, ठीक है। अगला है अजात शिशु कुत्र सुरक्षितः तिष्ठति, अजात मतलब जिसका जन्म नहीं हुआ है ऐसा शिशु, अजात शिशु कुत्र सुरक्षित तिष्ठति, जिसका भी जन्म नहीं हुआ है इस प्रकार का जो शिशु है वह कहाँ सुरक्षित रहता है? तो इसका उत्तर आएगा मातृगर्भे, मातृ गर्भे मतलब माता के गर्भ में, मातृ गर्भे मतलब माता। छह वाला अगला है बच्चों, प्रकृति केशाम संरक्षणाय यतते, प्रकृति किसका संरक्षण करती है? तो इसका आएगा समेषाम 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 प्राणिनाम प्राणी नाम समेषाम प्राणिनाम, सभी प्राणियों का संरक्षण प्रकृति करती है। अब अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दूसरा, अधोलिखितानां प्रश्नान् उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि संस्कृत भाषा लिखत। नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखिए। इसमें क वाला है प्रकृति है प्रमुख तत्वानि कानि सन्ति। तो बच्चों इनके उत्तर हम कॉपी में करेंगे जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। प्रश्न नंबर दूसरे का जो क वाला है, प्रकृति है प्रमुख तत्वानि कानि सन्ति, प्रकृति के प्रमुख तत्व कौन से हैं? तो इसका उत्तर होगा प्रकृति है प्रमुख तत्वानि पृथ्वी, जलम, तेजः, वायुः, आकाशः च सन्ति। प्रकृति के प्रमुख तत्व पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश है। ठीक है, तो प्रकृति के प्रमुख तत्व कानी के स्थान पर आएगा पृथ्वी, जलम, तेजः, वायु, आकाशः च। और संति तो क्वेश्चन में ही है, तो आपको ये याद करना पड़ेगा बच्चों, इतना इतना आपको याद करना पड़ेगा। पृथ्वी, जलम, तेजः, वायु, आकाशः च, ये प्रकृति के प्रमुख तत्व है। अगला जो ख वाला क्वेश्चन है, अगला जो ख वाला क्वेश्चन है, स्वार्थांधः मानवः किम करोति। स्वार्थ में अंधा होकर मानव क्या कर रहा है? स्वार्थ में अंधा मनुष्य क्या करता है? तो स्वार्थांधः मानवः पर्यावरणं नाशयति। स्वार्थ में अंधा मानव पर्यावरण का नाश कर रहा है। ठीक है, पर्यावरण नाशयति। तो यहाँ पर आएगा बच्चों किम के स्थान पर आपको लिखना पर्यावरणम नाशयति। ठीक है, किम के स्थान स्थान पर आएगा पर्यावरण नाशयति करोति। ठीक है, करोति भी लिख सकते हो यहाँ पे। अगला है पर्यावरणे विकृते जाते किम भवति। पर्यावरणे विकृते जाते किम भवति, पर्यावरण के विकृत होने से क्या होगा? ठीक है, तो इसका उत्तर होगा पर्यावरणे विकृते जाते विविधा रोगाः भीषण समस्याश्च संभवति। तो किम किम भवति के स्थान पर आप लिखोगे बच्चों जाते के बाद विविधा रोगाः भीषण समस्याश्च संभवति। पर्यावरणे विकृते जाते, पर्यावरण के विकृत हो जाने से विविधा रोगा विविध प्रकार के रोग, भीषण समस्याश्च और भयंकर समस्याएं संभव है, उत्पन्न हो जाएगी या इस प्रकार की भीषण समस्याएं संभव है।
जो घ वाला है, अस्माभिः पर्यावरणस्य रक्षा कथम करणीया। हम पर्यावरण की रक्षा किस प्रकार कर सकते हैं? तो इसका उत्तर होगा, अस्माभिः प्रकृति रक्षणीया, तेन च पर्यावरणम रक्षितम भविष्यति। अस्माभिः प्रकृति रक्षणीया, हम प्रकृति की रक्षा करें, तेन च पर्यावरण रक्षितम भविष्यति, उससे पर्यावरण की रक्षा होगी। तो इसका उत्तर है बच्चों कि हम प्रकृति की रक्षा करेंगे तो पर्यावरण की रक्षा भी हो जाएगी, ठीक है? पर्यावरणम रक्षितम भविष्यति, ठीक है? तेन च पर्यावरण रक्षितम भविष्यति। अगला क्वेश्चन है अंक वाला, लोक रक्षा कथम संभवती, लोक रक्षा किस प्रकार संभव है? तो इसका उत्तर है लोक रक्षा प्रकृति रक्षया संभवती, लोक रक्षा प्रकृति की रक्षा से संभव है। तो यहाँ कथम कथम के स्थान पर आ जाएगा बच्चों प्रकृति रक्षया संभवती, ठीक है। अगला जो च वाला है, परिष्कृतम पर्यावरणम अस्मभ्यम किम किम ददाति। परिष्कृत मतलब शुद्ध पर्यावरण हमें क्या क्या देता है, ठीक है। तो इसका उत्तर होगा परिष्कृतम पर्यावरणम अस्मभ्यम सांसारिकम जीवन सुखनम सद्विचारम सत्य संकल्पम मांगलिक सामग्री च ददाति। तो परिष्कृतम पर्यावरण, शुद्ध पर्यावरण अस्मभ्यम हमें सांसारिकम जीवन सुखम मतलब सांसारिक जीवन सुख, सद्विचारम मतलब सद्विचार, सत्य संकल्पम सत्य संकल्प, मांगलिक सामग्री च और मांगलिक सामग्री देता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये प्रश्नोत्तर हो चुके हैं। जो प्रश्न नंबर तीसरा है, स्थूल पदान्यधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो स्थूल जो पद दे रखे हैं मतलब जो बड़े अक्षरों में जो पद दे रखे हैं उससे हमें प्रश्न का निर्माण करना है। मतलब यदि इन शब्दों को हटा देंगे तो यहाँ पर प्रश्नवाचक शब्द के रूप में क्या आएगा? तो जो कवाला है, वन वृक्षाः निर्विवेकम छिद्यन्ते, वन के वृक्षों को बिना विवेक, वन के वृक्षों को बिना विवेक के ही काट रहे हैं। तो इसका वन वृक्षा के स्थान पर क्या आएगा बच्चों? के। क्या आएगा? के। किसको निर्विवेकम छिद्यन्ति? के मतलब किसको? निर्विवेकम छिद्यन्ति। तो किसे बिना विवेक के ही काटा जा रहा है, तो इसका उत्तर आ जाएगा वन वृक्षा। तो यह प्रश्न ऐसा बनेगा, वन वृक्षा के स्थान पर बनेगा के निर्विवेकम, निर्विवेकम छिद्यन्ते, छिद्यन्ते और फिर प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक है, के निर्विवेकम छिद्यन्ते और प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाएगा। अगला है वृक्ष कर्तनात्, वृक्ष को काटने से शुद्ध वायु न प्राप्यते, शुद्ध वायु प्राप्त नहीं होगी। तो किससे शुद्ध वायु प्राप्त नहीं होगी या क्या करने से? वृक्ष कर्तनात्, वृक्ष काटने से। तो इसका होगा जो प्रश्नवाचक बनेगा वह होगा कस्मात्, किससे? शुद्ध वायु न प्राप्यते, ठीक है, किससे शुद्ध वायु प्राप्त नहीं होगी? तो शुद्ध वायु न प्राप्यते, ठीक है, प्राप्यते। तो हमें यहाँ पर, हमें यहाँ पर जो स्थूल पद है उसके स्थान पर प्रश्नवाचक शब्द लिखना है और बाकी वाक्य वैसा ही आएगा, ठीक है। और ये लिखा है प्राप्यते और यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाएगा। अगला है प्रकृति जीवन सुखम प्रददाति। प्रकृति जो है जीवन सुख देती है, तो प्रकृति क्या देती है ये प्रश्न बनेगा, ठीक है। जीवन सुखम, प्रकृति जीवन सुख देती है, और यदि जीवन सुख को हटाएँगे तो ये प्रश्न बनाना होगा, तो हम क्या लिखेंगे, प्रकृति क्या देती है। तो इसमें इसमें आएगा क्या के लिए आएगा किम, ठीक है, क्या आएगा बच्चों, किम। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं प्रकृति, प्रकृति किम, किम प्रददाति, ठीक है, प्रकृति किम प्रदा प्रददाति और क्वेश्चन वाचक प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाएगा, ठीक है। अगला है अजात शिशु मातृगर्भे सुरक्षितः तिष्ठति। अजन्मा शिशु माता के गर्भ में सुरक्षित रहता है। तो यहाँ पे मातृगर्भे, तो अज अजात शिशु कहाँ सुरक्षित रहता है, तो इसमें हम लिख देंगे मातृगर्भे के स्थान पर लिख देंगे कुत्र, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से बना देंगे अजात शिशु कुत्र मतलब कहाँ, सुरक्षितः, सुरक्षितः तिष्ठति, ठीक है, तिष्ठति और प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाएगा। तो ये हमने प्रश्न निर्माण कर दिया है। अगला है पर्यावरण रक्षणम धर्मस्य अंगमस्ति। पर्यावरण की रक्षा धर्म का अंग है। तो पर्यावरण की रक्षा किसका अंग है, ठीक है, किसका अंग है, तो यहाँ पर इस धर्मस्य के स्थान पर लिखेंगे हम कस्य, ठीक है, कस्य। और यह प्रश्न ऐसे बनेगा पर्यावरण रक्षणम कस्य अंगम, कस्य अंगम अस्ति, ठीक है। तो यह इस प्रकार से प्रश्न निर्माण होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा। तो इस प्रकार हमने ये जो स्थूल पद है उनके स्थान पर प्रश्नवाचक लिख दिए हैं। यहाँ पे क्या आएगा, इसमें क्या आएगा, यहाँ पे दूसरे वाले में कस्मात प्रकृति जीवन सुखम प्रदाति में किम, प्रकृति क्या देती है, और अजात शिशु मातृगर्भे सुरक्षित है, अजात शिशु जो है कुत्र सुरक्षित है, कहाँ सुरक्षित रहता है, और धर्मस्य के स्थान पर आ जाएगा कस्य। और हमने प्रश्न निर्माण कर दिए हैं। अब अगला जो प्रश्न नंबर चौथा है, उदाहरण मनुसृत्य पद रचनाम कुरुत। उदाहरण को देखकर हमें पदों की रचना करनी है। तो यहाँ पे उदाहरण एक दे रखा है, जले चरंती इति, तो इसका होगा जलचराह।
ठीक है, जो जल में चलते हैं वो जलचरा है। दूसरा है स्थले चरंती इति, तो हम यहाँ पर लिखेंगे स्थल चराह। ठीक है, स्थल चराह। निशायाम चरंती इति, तो इसका होगा निशा, निशाचराह। व्योमनि चरंती इति, तो इसका बन जाएगा व्योम चराह। ठीक है, व्योम। गिरो चरंती इति, तो यह बनेगा गिरी चरा। ठीक है, यहाँ गिरी इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ मूल शब्द जो है गिरी है, इसलिए गिरी चराह। भूमो चरंती इति, तो यहाँ बनेगा भूमि चरा। ठीक है, भूमि चरा, क्योंकि मूल शब्द भूमि है। अगला जो है यथा, यहाँ पे एक उदाहरण दे रखा है, इस उदाहरण के को देखकर हम अगले भी कर सकते हैं। न पेयम इति, अपेयम जो पीने योग्य नहीं वो अपेयम। न वृष्टि इति, तो यहाँ बन जाएगा अवृष्टि, बहुत आसान है। ठीक है, अवृष्टि। न सुखम इति, तो यहाँ हो जाएगा असुखम। न भावः इति, तो हो जाएगा अभावः, अभावः। न पूर्णः इति अपूर्णः। ठीक है, अपूर्णः। यहाँ पे इन दोनों के पीछे विसर्ग था इसलिए हमने विसर्ग लगाया है। ठीक है, और यहाँ पे हलंत था तो हमने हलंत लगा दिया। तो इस प्रकार ये कर लिए हमने। जो पांचवा प्रश्न है, उदाहरण अनुसृत्य पद निर्माणम कुरुत। तो उदाहरण देखकर हमें पद निर्माण करने हैं। तो पहला उदाहरण यहाँ दे रखा है यथा वि धन क्र धन कतिन, तो इससे बनेगा विकृति। वि क्र और कतिन प्रत्यय का ती लगा है, ठीक है, विसर्ग लगा, ती और विसर्ग। अब अगला जो है प्र धन गम धन कितिन, तो प्र धन गम से बनेगा प्र ग और प्रत्यय लगेगा ती, प्रगति है। ठीक है, प्रगति है, गम का ग ही लगेगा बच्चों क्योंकि ये धातु है। अगला है दृश्य धन कितिन, तो इसका बनेगा दृष्टि है। ठीक है, दृष्टि है। गम धन कितिन से बनेगा गति है, गति है। मन धन कितिन से बनेगा मति है, मति है। शम धन कितिन से शांति, ठीक है, शांति। भी धन कितिन से भीति है।
भीति जन धन की तीन से जाति और भज धन की तीन से भक्ति और निधन की तीन से नीति है। तो बच्चों यहाँ पर प्रत्यय के साथ में यहाँ पर संधि वाले नियम भी लागू हो रहे हैं, इसके कारण ऐसा हुआ है। और यह सब हम विस्तृत रूप से संधि वाले चैप्टर में पढ़ेंगे जब हम संधि का वीडियो बनाएँगे, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन है, निर्देशानुसार परिवर्तयत, प्रश्न नंबर छह, निर्देशानुसारम परिवर्तन, निर्देशानुसार इनको परिवर्तित करना है। स्वार्थांधो मानवः अद्य पर्यावरणम नाशयति, तो इसका बहुवचन बनाना था यहाँ पर, तो यहाँ पर बहुवचन बना रखा क्योंकि हमें उदाहरण के रूप में दे रखा है। स्वार्थांधो मानवाः अद्य पर्यावरणम नाशयन्ति, तो यहाँ पे स्वार्थांधो के स्थान पर हो गया स्वार्थांधाः और मानवः के स्थान पर मानवाः। अब अगला जो है, अगला तो बच्चे इसमें क जो है, पहला जो है सब संतप्तस्य मानवस्य मंगलम कुतः, तो इसका बहुवचन बनाना हमें, ठीक है, बहुवचन बनाना है। उसी प्रकार ख जो है मानवाः पर्यावरण कुक्षो सुरक्षिता भवन्ति, इसका एक वचन बनाना है। और ग जो है वन वृक्षाः निर्विवेकम छिद्यन्ते, इसका भी एक वचन बनाना है। अगला है गिरि निर्झराः निर्मलम जलम प्रयच्छन्ति, इसका द्विवचन है। और अगला है सरित निर्मलम जलम प्रयच्छति, इसका बहुवचन बनाना। तो बच्चों हमें कॉपी में कर लेते हैं जिससे कि हम अच्छे से हम इसको समझ सके। इसमें जो क वाला है उसका हमने बहुवचन बना दिया है। संतप्तस्य का संतप्तानाम मानवानाम मंगलम कुतः और प्रश्नवाचक चिन्ह, तो ये हमने बहुवचन बना दिया। उसके बाद ख जो है मानवाः पर्यावरण कुक्षो सुरक्षिता भवन, ख वाला है उसमें हमें एक वचन बनाना था, तो एक वचन में मानवा के स्थान पर हमने लिखा मानवः पर्यावरण कुक्षो सुरक्षित और भवंती के स्थान पर एक वचन में आ जाएगा भवती। अगला जो ग है वह था वन वृक्षा निर्विवेकम छिद्यन्ते, उसका एक वचन बनाना था तो हमने बना के लिख दिया है। वन वृक्षा के स्थान पर हो गया वन वृक्ष निर्विवेकम छिद्यते, छिद्यते हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अंत्य के स्थान पर केवल ते लगेगा यहाँ पर, ठीक है। उसी प्रकार है अगला गिरी निर्झरो निर्मलम, अगला जो है, अगला घ वाला था बच्चों, उसमें हमें द्विवचन बनाना था तो हमने द्विवचन बना दिया है। और यहाँ पर प्रयच्छन्ति के स्थान पर प्रयच्छत आ जाएगा और गिरी निर्झरा के स्थान पर गिरी निर्झरो, क्योंकि हमें यहाँ पे द्विवचने बनाना था। अगला है बहुवचन बनाने का, तो, तो हमने बहुवचन बना दिया है। बहुवचन की क्रिया है सरितः निर्मलम जलम प्रयच्छन्ति, ठीक है। जो अ, अ वाला जो प्रश्न है बच्चों, प्रश्न नंबर छह का अ, पर्यावरण रक्षणाय भवन्तः किम करिष्यन्ति इति विषये पंचवाक्यानि लिखत। पर्यावरण की रक्षा के लिए क्या करना चाहिए, इस बारे में हमें पांच वाक्य लिखना है और एक उदाहरण हमें यहाँ दे रखा है। अहम विषाक्तम अवकरम नदीषु न पातयिष्यामि। विषाक्त जो पदार्थ है वो नदी में नहीं डालेंगे। तो इसी प्रकार हमें पांच वाक्य जो पर्यावरण की रक्षा के संबंध में हमें लिखना है, तो हम लिख सकते हैं अहम, जो हम इसमें इस प्रकार के वाक्य बना सकते हैं। अहम, यहाँ पे जो उदाहरण दे रखा था, अहम विषाक्तम अवकरम नदीषु न पातयिष्यामि, उसी प्रकार हमने वाक्य बनाए हैं। अहम वृक्ष छेदनम न करिष्यामि, अहम वृक्ष वृक्षारोपणम अहम वृक्षारोपणम तेषां संरक्षणं करिष्यामि, अहम पर्यावरणं संरक्षण संरक्षणं करिष्यामि, अहम पशून् पक्षीन् रक्षां करिष्यामि, अहम वायु प्रदूषणं न करिष्यामि। ठीक है, तो इस प्रकार के वाक्य अपने मन से भी आप बनाकर लिख सकते हो। अगला जो प्रश्न नंबर सातवां है, उदाहरण अनुसृत्य उपसर्गान पृथक कृत्वा। हमें उपसर्ग पृथक करके यहाँ लिखना बच्चों। तो उपसर्ग वे शब्द या शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द के आगे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो उपसर्ग जो आगे लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ एक उदाहरण दे रखा है, संरक्षणाय, ठीक है, संरक्षणाय में सम उपसर्ग है, ठीक है, सम उपसर्ग है। उसी प्रकार अगला जो है प्रभवती, इसमें प्र उपसर्ग है, ठीक है, प्र उपसर्ग है। अगला है उपलभ्यते, उपलभ्यते में उप उपसर्ग है, उप। निवसंती, निवसंती में नि उपसर्ग है। समुपहरंती, समुपहरंती में सम उपसर्ग है, ठीक है। वितरंती, वितरंती में वि उपसर्ग है। प्रयच्छन्ति में प्र उपसर्ग है। उपगता में उप उपसर्ग है और प्रतिभाति में प्रति उपसर्ग है, ठीक है। अब इसी प्रकार अगला प्रश्न है, उदाहरणम अनुसृत्य अधोलिखितानां समस्त पदानां विग्रह लिखत। तो समस्त पद यहाँ इस बार समस्त पद मतलब समास दे रखे और इनका विग्रह करके हमें लिखना है, ठीक है। और यह द्वंद्व समास के उदाहरण है। तेजो वायु, तेजः वायुः च, गिरि निर्झरा गिरयः निर्झराः च। उसी प्रकार पत्र पुष्पे पत्रम पुष्पम च, तो यहाँ पे इसका बनेगा पत्रम पुष्पम च। लता वृक्षो लता लता वृक्षः च। पशु पक्षी में पशुः पशुः पक्षी च। कीट पतंगों में कीटः कीटः पतंगो च, ठीक है। तो इस प्रकार हमने इसके विग्रह करके लिख दिए हैं।